हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। आज मैं आपके साथ फिर से एक नए नाश्ते की Recipe शेयर करूँगी। बहुत ही सिंपल और इजी नाश्ते की Recipe है। घर में रखे हुए सामान से ही आप इस नाश्ते को तैयार कर सकते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनके तैयार होती है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स हो या फिर सुबह का नाश्ते में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस Recipe को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले पैन लिया है, गैस पे रख दिया है। दो से तीन चम्मच यहाँ पे ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल के गर्म होने पर एक चम्मच जीरा और पिंच ऑफ हींग ऐड कर देंगे और हल्का सा इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम सबसे पहले यहाँ पे स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैं एक मीडियम साइज़ का बड़ा सा प्याज था तो वो मैं यहाँ पे कट करके यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। इसे डाल देंगे और हल्का गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो हमें इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का ही फ्राई करना है। साथ ही यहाँ पे दो से तीन ग्रीन चिली है जिसे मैंने इस तरह से बारीक कट कर लिया है, उसे भी हम डाल देंगे साथ में और इसे भी हम साथ में ही ब्राउन कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज हमारा बहुत अच्छे से गोल्डन कलर आने तक यहाँ पे मैंने इसे फ्राई कर लिया है और अब हम इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे एक सेकंड के लिए हम इसे मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैं यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू है तो मैंने इसे छील लिया है और यहाँ पे इस तरह से मैश करके मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। वन फोर्थ चम्मच यहाँ पे लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। तो मैंने इसमें बेसिक मसाले ही ऐड किए हैं, बहुत ज़्यादा मसाले इसमें मैंने नहीं ऐड किए हैं। तो फ्रेंड्स, आप चाहो तो अपने पसंद के कोई भी मसाले आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इस तरह से हमें इसे मिक्स कर लेना है और आलू को हमें थोड़ी देर तक इसी तरह से फ्राई कर लेना है। लास्ट में मैं यहाँ पे कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दूंगी और मिक्स कर लूँगी और ये हमारी बहुत ही चटपटी से स्टफिंग बनके तैयार हो गई है। तो अब मैं क्या करूँगी, इसे मिक्स करने के बाद किसी अलग बर्तन में निकाल लूँगी ताकि हमारी स्टफिंग जल्दी से ठंडी हो जाए, जिससे हम Recipe बनाना शुरू करेंगे। तो इसे हम साइड में रखते हैं, दूसरी तैयारी कर लेते हैं। एक मिक्सिंग का बड़ा सा बाउल लिया है, साथ में एक कप यहाँ पे गेहूँ का आटा, दो चम्मच यहाँ पे Cooking ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल को आटे में बहुत अच्छे से हमें इसे रब करते हुए मिक्स कर लेना है और यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर यहाँ पे एक डो लगाकर तैयार करना है। तो जिस तरह से आप रोटी के लिए आटा लगाते हैं फ्रेंड्स, बस उसी तरह से आटा लगा के तैयार करना है। पाँच मिनट इसे रेस्ट पे रखूँगी। उसके बाद रेस्ट पे रखने के बाद हम इसे और भी अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और इस तरह से मैं यहाँ पे पेड़े बनाकर तैयार कर लूँगी। तो जिस तरह से आप रोटी के लिए पेड़े तैयार करते हैं, बस उसी तरह से यहाँ पे पेड़े तैयार कर लूँगी। तो तीन पेड़े यहाँ पे मैंने तैयार कर लिया है। थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर यहाँ पे एक बड़ी सी हम रोटी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो रोटी हमें बहुत ज़्यादा पतली और ना ही बहुत ज़्यादा मोटी बनाकर तैयार करना है। मीडियम थिकनेस की हम रोटी बनाकर तैयार करेंगे। तो रोटी हमारी यहाँ पे तैयार हो गई है, आप देख सकते हो।
इसमें एक चम्मच मैं Cooking ऑयल ऐड कर दूँगी। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट अंदर से बन के तैयार होगा। तो मैं इस तरह से, इस तरह से इसके ऊपर स्प्रेड कर दूँगी। थोड़ा सा यहाँ पे मैंने चाट मसाला का यूज़ किया है, वो डाल देंगे और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। और एक चम्मच मैं यहाँ पे टमाटो केचप यूज़ कर रही हूँ, इसे डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो आप इसमें ऐड कर सकते हो, अदरवाइज़ इसके जगह पे आप कोई भी चटनी या फिर शेजवान चटनी का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने आलू की स्टफिंग बना के रखी है, इस रोटी के ऊपर हमें बहुत अच्छे से चारों तरफ इसे अच्छे से स्प्रेड कर देना है। दबाते हुए स्प्रेड करना है ताकि जो हमने रोटी बना के रखी है उसमें अच्छे से ये सेट हो सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने आलू की स्टफिंग को चारों तरफ अच्छे से इसमें स्प्रेड कर दिया है। स्प्रेड करने के बाद इस तरह से हमें एक साइड से पकड़कर इसे टाइटली रोल कर लेना है। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं किस तरह से रोल कर रही हूँ, बस इसी तरह से इसे हमें रोल करके तैयार कर लेना है। और हाथों से थोड़ा सा इस तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे ताकि जो हमारा रोल है बहुत अच्छे से सेट हो जाए। और इसके बाद हम इसे कट कर लेंगे। तो थोड़ा यहाँ पे गैप रख के हम कट करेंगे, थोड़े बड़े पीसेज में कट करेंगे और इस तरह से हाथों पे रख कर इसे हम फ्लैट कर लेंगे। तो इसी तरह से करके मैं यहाँ पे सभी नाश्ता को बनाकर तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने सभी नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। तो एक स्लरी हम बनाएंगे जिसे हम गेहूं के आटे से तैयार करेंगे। दो चम्मच गेहूं का आटा, आधा चम्मच यहाँ पे सूजी, नमक और चिली फ्लेक्स डालकर यहाँ पे बिल्कुल पतला सा हमें घोल बनाकर तैयार करना है। तो बहुत ज़्यादा हम इसे थिक नहीं रखेंगे, बिल्कुल पतला बनाकर तैयार करेंगे। तो घोल हमारा भी यहाँ पे बिल्कुल तैयार हो गया है, आप देख सकते हो। अब हम नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे पैन लिया है और बिल्कुल दो चम्मच या फिर तीन चम्मच ही मैंने इसमें ऑयल ऐड किया है। बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। घोल जो हमने बना के रखा है उसे हम क्या करेंगे, हल्का सा मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें जो हमने नाश्ता बना के रखा है उसमें डीप कर लेंगे और इस तरह से हम पैन में इसे ऐड कर देंगे। तो एक बार में जितना आ सकता है आप इसमें ऐड कर दें और इसके बाद इसे अलट पलट कर बिल्कुल क्रिस्प होने तक इसे हम सेक लेंगे। तो बहुत ही कम तेल का ये चटपटा सा नाश्ता फ्रेंड्स, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। इसी तरह से करके यहाँ पे मैंने सभी नाश्ते बनाकर तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स आप इस नाश्ते को किसी भी चटनी के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं, दही के साथ भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी इसमें बहुत ही ज़्यादा चटपटी सी स्टफिंग मैंने स्टफ़ करके रखी है। तो ये नाश्ता ऑलरेडी ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स इस Recipe में अगर आपको ज़रा भी कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं एक नाश्ता आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा चटपटी और अमेजिंग सा नाश्ते की Recipe है। बहुत सारे लेयर्स आते हैं, खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही नई Recipe के साथ नए वीडियो में। Okay, bye and take care friends.